हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो अभिवृद्धि और विकास से है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों, इससे पहले के क्लास में मैंने आपको बुद्धि से रिलेटेड टॉपिक को दिया था जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, वहाँ से दो से तीन प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग वीडियो को स्किप मत किया करिए, क्योंकि बहुत ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आप मिस कर जाते हैं। तो प्लीज़ आप लोग शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रहता है। यहाँ आप लोग अगर बारीकी से पढ़ लेंगे तो आपके दो से तीन नंबर बन जाते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का। अभिवृद्धि क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, मैंने बहुत आपको उन चीज़ों को यहाँ पे सिलेक्ट किया है जो आपको नंबर दे, जो आपका स्कोर करे। मैं एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड नहीं करती, जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, किस टाइप के प्रश्न बनते हैं, मैं उन्हीं को ऐड करती हूँ। इसलिए प्लीज़ आप लोग अगर एक बार वीडियो देख लेंगे तो आप लोग को खुद अंदाज़ा हो जाएगा किस टाइप के कैसे टॉपिक है, कैसे प्रश्न है यहाँ पे, ठीक है। तो अभिवृद्धि जान लेते हैं क्या होता है। अभिवृद्धि का अभिप्राय कोशिकाओं में होने वाली वृद्धि, अभिवृद्धि के अंतर्गत भार का बढ़ना, ऊंचाई का बढ़ना, शारीरिक अंगों के आकार में परिवर्तन आना, बालों का बढ़ना, नाखूनों का बढ़ना आदि शामिल है, ठीक है। ये हो गया हमारा अभिवृद्धि। विकास क्या होता है, विकास के बारे में जान लेते हैं। विकास व्यक्ति में समग्र परिवर्तन ही विकास है। यहाँ परिवर्तन से तात्पर्य शारीरिक, मानसिक व संवेगात्मक आदि से है। वास्तव में विकास भी अभिवृद्धियों का योग है, ठीक। विकास के परिणाम स्वरूप प्राणी में नई नई योग्यताएं, विशेषताएं, कार्यकुशलताएं प्रदर्शित होती हैं। जैसे हाथ पैर का बढ़ना, धड़ का बढ़ना आदि अभिवृद्धि है, लेकिन इसके कारण जो शारीरिक व मानसिक कार्यकुशलता उत्पन्न होती है उसे विकास कहा जाता है, ठीक है। फ्रंक के अनुसार फ्रंक ने क्या बोला है, कोशिकीय गुणात्मक वृद्धि अभिवृद्धि कहलाती है, कोशिकीय गुणात्मक, ठीक है। हरलॉक के अनुसार विकास अभिवृद्धि तक ही सीमित नहीं है, इसकी अपेक्षा इसमें परि परिपक्व अवस्था के लक्ष्य और परिवर्तनों का प्रगतिशील क्रम निहित होता है, ठीक है। अभिवृद्धि और विकास में क्या अंतर होते हैं इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोग बिल्कुल भी मिस मत करिएगा और बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं यहाँ पे। अभिवृद्धि, अभिवृद्धि का संबंध शरीर के किसी अंग अथवा उप अंगों में परिवर्तन से है, ठीक है। अभिवृद्धि एक निश्चित समय के बाद रुक जाती है, ठीक। ये पॉइंट आप लोग बहुत केयर करना। अभिवृद्धि एक निश्चित समय के बाद रुक जाती है और विकास जो है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। अगला है, अभिवृद्धि का अर्थ संकुचित है, यह विकास की प्रक्रिया का अवयव, हिस्सा या भाग मात्र है, ठीक है।
अभिवृद्धि में व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं। अभिवृद्धि मात्रात्मक प्रत्यक्ष का बाह्य होती है। किसका? मात्रात्मक। अभिवृद्धि को नापा तौला जा सकता है, ठीक है। अब देख लेते हैं विकास क्या होता है, विकास के बारे में जान लेते हैं। विकास समस्त अंगों के समस्यात्मक समग्र का बोधक है। विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है दोस्तों, ये बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। विकास क्या है? विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। विकास का अर्थ व्यापक है, इसका संबंध न केवल शारीरिक पक्ष बल्कि संवेगात्मक, सामाजिक, मानसिक आदि सभी पक्षों में है, ठीक है। विकास में समानता होती है लेकिन इसकी दर सीमा में अंतर होता है, ठीक। विकास अप्रत्यक्ष व आंतरिक होता है, विकास गुणात्मक होता है, ठीक। विकास का अनुभव किया जा सकता है। अगला देखते हैं विकास के प्रकार। विकास के कौन-कौन से प्रकार होते हैं? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको शारीरिक विकास का फुल जो डिटेल है मैं आपको दूंगी। मानसिक विकास, सामाजिक विकास क्या होता है, संवेगात्मक विकास क्या होता है, इन सब की क्लास में अगले वीडियो में, अगले क्लास में आपको दूंगी। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Bye bye, take care, thank you so much.